नमस्कार दोस्तों, अगर आप axis bank के एटीएम कार्ड को यूज़ करते हैं और आपका एटीएम कार्ड किसी वजह से गुम हो गया है या चोरी हो गया है तो दोस्तों इसके लिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने एटीएम कार्ड को घर बैठे ऑनलाइन बुक कर सकते हैं।
तो दोस्तों आप मेरे इस वीडियो को कम्प्लीटली लास्ट तक वॉच करें, तभी आप अपने एटीएम कार्ड को ऑनलाइन बुक कर पाएंगे। और दोस्तों मैंने आपको इस वीडियो में अच्छी और सही जानकारी दी है। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं।
दोस्तों इसके लिए आपको axis bank की मोबाइल बैंकिंग रजिस्टर होनी ज़रूरी है। अगर आपने axis bank की मोबाइल बैंकिंग रजिस्टर नहीं कर रखी है तो मैंने इस पर वीडियो बना रखा है, लिंक आपको आई बटन पर या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उस पर क्लिक करके आप axis bank की जो नेट बैंकिंग है, मोबाइल बैंकिंग है, उसे रजिस्टर कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने मोबाइल बैंकिंग को रजिस्टर कर रखा है, मैं इसे लॉगिन कर लेता हूं। तो लॉगिन पर हम क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको एंटर एम पिन, अपना जो एम पिन है उसे एंटर कर देना है। अब आप ये देखिए, ये जो axis bank की मोबाइल बैंकिंग का जो इंटरफेस है डैशबोर्ड का, वो आपको कुछ इस टाइप का दिखाई देगा। यहाँ आपको कई सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं। आपको ये स्क्रॉल करना है ऊपर की ओर और ये नीचे ऑप्शन आ रहा है सर्विसेज। इस ऑप्शन में आप देखेंगे कि यहाँ आपको डेबिट कार्ड का ऑप्शन मिल जाता है। अब आपको क्या करना है, ये डेबिट कार्ड के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों ये देखिए, डेबिट कार्ड में कई सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलेंगे। सेट रीसेट पिन, आप अपने डेबिट कार्ड का पिन सेट और रीसेट कर सकते हैं, नया पिन भी जनरेट कर सकते हैं। इसके बाद सेकंड ऑप्शन है block and replace A T M card. जो आपका एटीएम कार्ड है उसको आप ब्लॉक भी कर सकते हैं और ब्लॉक करने के बाद उसे रिप्लेस भी कर सकते हैं। इसके बाद है मैनेज यूजेज, आप अपने एटीएम कार्ड को मैनेज कर सकते हैं, कितने पैसे आपको निकालने हैं, इस इस संबंध में आप ट्रांजैक्शन लिमिट को आप सेट कर सकते हैं। और नीचे चौथा ऑप्शन है अपग्रेड। अगर आपके पास एटीएम कार्ड है तो आप उसे अपने एटीएम कार्ड से अपग्रेड करना चाहते हैं तो आप इस ऑप्शन पर क्लिक करके उसे अपग्रेड कर सकते हैं। दोस्तों आपको क्या करना है, अगर आपका एटीएम गुम हो गया है या फिर चोरी हो गया है तो आप क्या करेंगे, अपने एटीएम कार्ड को आप ब्लॉक कर सकते हैं। तो इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों देखिए your current debit card. तो दोस्तों ये देखिए मेरा जो दो अकाउंट है axis bank में, एक ऊपर एक नीचे। तो जो मेरा फर्स्ट वाला अकाउंट है इसमें कोई डेबिट कार्ड अवेलेबल नहीं है, तो मैं इस अकाउंट में नहीं चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ सेकंड वाले अकाउंट पर। तो मेरा वर्तमान में ये वाला डेबिट कार्ड चल रहा है।
तो अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, या तो आप अपग्रेड करें या फिर आप ब्लॉक और रिप्लेस करें। अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ये देखिए your card is about to be blocked. अगर मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा तो मेरा कार्ड वो ब्लॉक हो जाएगा और उसकी जगह मुझे दूसरा कार्ड इशू हो जाएगा। तो मैं इस पर क्लिक ना करके मैं अपग्रेड ऑप्शन पर क्लिक करूँगा। अब दोस्तों आप देखिए सिलेक्ट your new card, जो मेरा अकाउंट है उस अकाउंट पर ये जो कार्ड है ये मुझे मिल रहा है, RuPay power salute platinum debit card. इस पर दोस्तों देखिए मुझे एक complimentary domestic lounge access per quarter, मतलब एक क्वार्टर पर जो डोमेस्टिक लॉन्ज है मुझे मिल रहा है। एयर एक्सीडेंटल कवर मिल रहा है मुझे पूरे एक करोड़ रुपए का, और पर्सनल एक्सीडेंट कवर मिल रहा है तीस लाख रुपए का। इसके लिए दोस्तों आपको दो सौ छत्तीस रुपये प्लस जी एस टी आपको पेड करनी पड़ेगी। तो दोस्तों मैं जैसे ही कंफर्म करूँगा, अब दोस्तों आप देखिए ये जो मेरा डेबिट कार्ड में ये मेरा नाम छप कर आएगा और जो एड्रेस है इस एड्रेस पे मुझे कार्ड डिलीवर हो जाएगा। अगर आप अपना एड्रेस चेंज कर सकते हैं तो चेंज एड्रेस पे क्लिक करने के बाद आप जो एड्रेस वहाँ एंटर करेंगे, फिल करेंगे, उस एड्रेस पे आपका जो एटीएम कार्ड है डिलीवर हो जाएगा। तो मुझे यही एड्रेस चाहिए, इसी एड्रेस पे मेरा कार्ड डिलीवर हो जाएगा। तो मैं कंफर्म ऑप्शन में क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों देखिए यहाँ नीचे ऑप्शन आ रहा है I accept, confirm option पे क्लिक करेंगे और दोस्तों देखिए success, your debit card request has been success successfully placed, it will be delivered to be below address within seven working days. सात दिन के अंदर मुझे इस एड्रेस पे ये कार्ड डिलीवर हो जाएगा, जिसकी जो फीस है two hundred thirty six rupees plus G S T मुझे पेड करनी पड़ेगी। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने कार्ड को ब्लॉक कर सकते हैं और उसकी जगह रिप्लेस होने के बाद आप न्यू कार्ड को अपग्रेड करके मंगा सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप axis bank के एटीएम का डेबिट कार्ड को आसानी से नेट बैंकिंग या मोबाइल बैंकिंग थ्रू आप अपने निजी एड्रेस पर मंगा सकते हो। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर जरूर करें। Thank you दोस्तों, जय हिंद।
दोस्तों अगर आप और भी वीडियोस देखना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल Kamal Guruji को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि आपको मेरे वीडियो सबसे पहले देखने को मिले। और आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं। इनका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।